दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल में इसका नाम है खिलाडी गेम प्लेइस और हम देख रहे हैं फॉल आउट फॉर का गेम प्लेइ लास्ट एपिसोड तक हमने देखा कि कैसे हमने काल बुजा का सामना किया किस तरह से ये कुछ फ्रेंड्स को यहां तक ले आए जहां पर हमारा पहला घर था उसके बाद काफी दिनों तक मुझे इतना समय नहीं मिल पाया है जिस वज़ा से मैं इतना रेकॉर्डिंग भी नहीं कर पाया हूं बीच में थोड़ा टाइम लेक करके मैंने ये सेटलमेंट को थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ाया हुआ है इतना भी कुछ नहीं किया कि सिग्निफिकेंट चेंज हो सिर्फ थोड़ी थोड़ी चीज़े की हैं और मैं चाहता हूं कि के ऊपर ही सेटलमेंट को कैसे बनाया जाता है उसके ऊपर एक अलग से ही श्रिंखला बनाओ तो काफी दिनों के बाद हम वापिस मिल रहे हैं दोस्तों आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तों हम अब आगे जाते हैं हम देखते हैं कि ये फॉल आउट नहीं कर रहा था तो भी मैंने कुछ-कुछ चीज़े चेंज की हैं मैं आपको दिखाता हूँ देखिये बेजिकली मैंने कुछ वेपन को अच्छे-चे नाम दिये हैं और उनको कुछ मोडिफाई किया है जैसे कि ये ग्लोव साइट तमंचा और ये दूसरा मार्क्समैन तम साथ में ही देखते हैं कि आगे क्या होता है हमारे प्लेयर मोहन भार्गव के साथ चलिए तो अभी मैं एक वेपन सिलेक्ट कर लेता हूँ हमारी है ये 10 mm की गन इस रेकार्डिंग में इस पोड़कास्ट में मेरा पूरा ध्यान है कि मैं यहां का एरिया पूरा हो सके तो थोड़ा सा सर्च आउट कर दूँ कुछ अन्वेशन कर ले लेट सी वाट वी कें डिस्कवर सो चलिए मेरा ये पूरा आइडिया है कि यहां पे कुछ न कुछ तो है चलिए देखते हैं क्या है क्या नहीं है और आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों चलिए हम और हमारा रॉकी उर्फ टॉग मीट हमारे साथ चल रहा है और यहां पे हमारी गन्स ये गन्स मैंने थोड़ी मोडिफाई की हुई है तो आप देख सकते हैं कि कुछ गन्स को आटोमेटिक बनाया हुआ है और ये राइफल थी जिसको मैंने स्कोप से नवाजा हुआ है तो चलिए हम आगे जाते हैं देखते हैं कि क्या है वेस्टलेंड के अंदर ये तो पूरा ही वेरान सा पड़ा हुआ है और नदी के साथ साथ जा रहे हैं पूरी दूंद है कुछ अच्छी तरह से दिखाई नहीं दे रहा हुआ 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 यहां पे कुछ लगा मुझे हाँ यह देखिए एक और मखी हम ट्राइ करते हैं इस मखी को स्नाइप करने के लिए और हमने स्नाइप कर दी देखा दोस्तों यह गन इतनी अच्छी है दूर से हम स्नाइप कर पाते हैं तो चलिए वहां तक जाते हैं देखते हैं क्या मिलता है रिबापरे एक और आगई यह काफी नजदीक है हम उसे स्नाइप नहीं करेंगे उसने पूरा हमला बोल दिया है और हम फिर भी दो बार नाकामियाब तब जा करके उसको हमने मार गिरा है और एक यहाँ पर हमने मार गिरा ही थी अच्छा है चलिए हम आगे जाते हैं यह हमारी राइफल है और यह हमारी पिट पिटी यहाँ पर मुझे एक मच्छर दिख रहा है और मच्छर का नाश हो चुका है दोस्तों मेरे पास एक रियल लाइफ डॉग मीट है घर पे तो वो भी कुछ अलर्ट सा घर में पैट्स होने चाहिए एक आर्मी हेलमेट मिली यहाँ पर रेडियेशन काफी ज्यादा है और गंस काफी अच्छी है अभी तक तो यह आटोमेटिक राइफल है काफी अच्छी तरह से शूट करती हुई एक और है यहाँ पर बढ़िया काफी अच्छे मोडिफिकेशन है दोस्तों बड़े बड़े मच्चर और हमने यहाँ पर एक बड़ी सी टैंक को खोज निकाला है काफी रेडियेशन है यहाँ पर ज्यादा हम रुकेंगे नहीं यह बकतर बंद टैंक काफी सालों पुरानी लग रही है और यहाँ पर देखिया उपर एक है तोप और यह यहाँ पर दो तोप और पीछे से सोल्जर्स के लिए ट्रांस्पोर्टेशन अच्छा मोडल है पर यह 200 साल पुराना चली हम और आगे जाते हैं देखते हैं और क्या मिलता है हमें यह वेस्लैन में चली हम रिलोड कर लेंगे और यह गन रिलोड ही है काफी दूंद है काफी दूंद है यहां पर कुछ दिख रहा है कुछ कैबिन जैसा चली जाते हैं कैबिन यह कुछ कैबिन है और हमने चेक किया यहां पर हैं कुछ एनिमीज पर इतने भी नहीं है हम आराम से उनका मुकाबला कर पाएंगे यह राइफल इतनी भी अच्छी पिस्टोल में तबदील नहीं हो पाई है और हमारा यह कंपैनियन जो काफी helping साबित हो रहा है भी मैं यह gun को शायर इतना use ना करूँ चली देखते हैं यहां पर क्या मिलता है यहां पर और कोई है और देखे डॉग मीट हमें चांस ही नहीं दे रहा वो खुद ही सब कुछ समप कर रहा है यह छोटे छोटे जीव जन्तू और यहां पर हमें मिली है रनवे होलो टेप बबल गम और एक ग्रीन ड्रेस एक लालटेन मिला यहां पर एक लड़की की लाश है लाश तो नहीं कंकाल हो चुका है पुरा 200 साल पुरानी लाश जो अब कंकाल में तबदील हो चुकी है और यह है ब्रेन फंगस यहां पर कुछ फंगस एक हाट प्लेट और वेस्टलेंड सर्भाइवल गाइड तो यह पॉल आउट की एक अच्छी सी बात है यहां पर मैगेजीन मिलते हैं और अगर आप उन्हें कलेक्ट करते हो तो आपको उसमें से कुछ नकुछ बेनेफिट मिलते हैं जैसे कि यहां पर देखते हैं तो यह वेस्टलेंड सर्भाइवल गाइड है जहां पर इसको हमारे पास रखने से हमें 5% less damage मिलेगा permanently अगर कोई हमें hand to hand attack करता है तो तो हम यह ले लेंगे यह पूरे वेस्टलेंड में काफी सारी magazines ऐसे बिखरी पड़ी हुए है हम जहां जहां पर भी ऐसे जाते हैं तो वहां वहां पर हमें यह मिलती है they are all secrets और English में इसे बोलते है Easter eggs, so Easter eggs चुपे होते हैं पूरे game के अंदर Easter eggs का नाम ऐसा है कि US में और North America में जब Easter आती है जब ईसा मसी का उनको सूली पे चड़ाया गया था उस दिन के बाद तीन दिन के बाद ईसा मसी वापिस आये थे as a resurrect हो करके तो उस दिन को यह लोग यहां पर Easter बड़ा ही अच्छा festival बना करके यह enjoy करते हैं और उसमें इनकी प्रथा है कि Easter eggs चोटे बचों के लिए बड़े लोग Easter eggs बनाते हैं और eggs को paint करके उनके gardens में चुपा जेते हैं और उसके अंदर कुछ gifts और ऐसा कुछ toffees रखी होती है तो यह चोटे बच्चे वहां पर जाके वह garden में जाके उसको ढूंते हैं तो उसको बोलते है Easter eggs तो वही चीज गेम्स में भी यह लोग वही चीजों से यह जानी जाती है जो special छुपी हुई चीजे होती हैं उन्हें बोलते है Easter eggs तो हमने यहाँ पर एक Easter egg find किया जो थी एक magazine तो चलिए दोस्तो अब हम यहाँ से विदा लेते हैं इस कंकाल को बोलते हैं कि बाई बाई पर एक मिनट एक मिनट इसमें एक hollow tape भी थी तो इस कंकाल की कोई story होगी चलिए देखते हैं क्या story थी इस कंकाल की हम जाते हैं डेटा म में workshop status शायद map में होगा यह रही यह है mycellaneous चीजों में यह runaway hollow tape चलिए हम उसको play करते हैं हम सुनते क्या क्या है तो हमें अब इसवा करते हैं हम तो हमें अब इसवा करते हैं हम् पंकाल की एक story मालूम चलिए है इस बच्ची को गर से उसके डैड ने निकाल दिया था और जब यह बं गिरे उसके कुछ ही दिनों पहले शायद एक या दूर दिन पहले और तब से वह यहां पर यह यह cabin में रहती थी यह story कुछ ऐसी लगी कि यह उसका एक boyfriend था और वो दोनों के बारे में उसके mom dad को पता चल गया और वो काफी गुसा हो गये दुखी हो गये वो same story जो हमारे एशिया में South Asia में होती है कि गरीब लड़का अमीर लड़की और यह लड़की घर से निकल गई अब यहां पर उसका दुर्भाग्य देखो लड़का नहीं आया सिर्फ एक ही कंकाल है दुर्भाग्य पूर्ण बात है चलिए उसको बिदा करते हैं यही पर उसको शांती से यहां पर उसको सोने देते हैं चलिए हम आगे जाते है पॉल आउट ऐसी कई सारी hidden stories से भी भरा हुआ है यहां पर आपको काफी कुछ stories मिलेंगी और यह देखें यहां पर chemistry station भी है चलो अच्छा है कुछ अच्छा नया मालूम चला अब हम यहां से बिदा ल आया काफी दिनों के बाद मैंने फॉल आउट को इवन प्ले किया है तो आम क्वाइट रस्टी बर अभी अब दीरे दे में आगे बढ़ूंगा और मैं यह सोच रहा हूं कि मैं continuously आपको कुछ नकुछ हर वीक अपडेट्स देता रहूं गेम प्ले में तो इसी के साथ मैं इ इस चोटे से मेरे एपीसोड को यही पर समप्त कर रहा हूं और हम जाते हैं उसके बाद दूसरे एपीसोड में जहां पे हम कुछ आगे इस एरिया का अन्वेशन करेंगे कुछ डिसकवरी करेंगे क्या मिल रहा है क्या मिलता है आगे अब तक हमने देखा कि एक बगतर बन टैंक थी पीछे जहां पर हमने कुछ ज्यादा कुछ तो नहीं मिला, एक कैप मिली, military कैप, जो काफी अच्छी होगी, it's a good headgear, और ये कैबिन काफी important है, यहां पर हमें एक magazine मिलती है, और एक hollow tape मिलती है, एक बटकी हुई लड़की की, और ये एक important part, अब इसके साथ ही मैं यहां पर मेरा ये वीडियो सवाप्त करता हूँ, और हम मिलते हैं next video के अंदर, thank you दोस्तो, आपने ये इस वीडियो में interest दिखाया, देखा, आप मुझे definitely comments दीजिए, जिसकी विज़ा से मैं अपना gameplay कुछ और improve कर पाऊँ, अगर आपको कुछ चीज़े ज़्यादा पसंद हो तो मुझे कहिए, मैं definitely उसको मेरे वीडियो में incorporate करने की कोशिश करूँगा, और इसी के साथ मैं आपकी आग्रिया लेता हूँ, और यहीं पर इसको log off कर रहा हूँ, thank you,